एक औरत जिसके बच्चे क्रिपल पैदा होते थे, एक बच्चा, आज आपने testimony भी शायद सुनी होगी कि बच्चा अब नॉर्मली पैदा होते थे, जब भी पैदा होते थे, लेकिन चर्च में आने के बाद जब प्रार्थना हुई तो बच्चा नॉर्मल पैदा हुआ पहली बार। हाँ या ना? सुनी कि नहीं सुनी? हाँ, testimony हुई कि नहीं? आज हुई ना। एक लेडी थी, उसके बच्चे क्रिपल पैदा होते थे। जब भी बच्चे ने पैदा होना, क्या है जी, खब्बी टांग नहीं है जी, छोटी है जी। अब दूसरा बच्चा पैदा हुआ, क्या हो जी, अब सज्जी है जी। अब दूसरा तीसरा पैदा हुआ, क्या है जी, पैर टेढ़े हैं जी। ये क्या चक्कर है? चारों बच्चे कमरे में रेंग रहे हैं, कोई इधर जा रहा है रेंग के, कोई इधर जा रहा है रेंग के, कभी उसका डायपर चेंज कर, कोई बेड पे है, कभी कोई बीमार है। दुखी होके एक दिन चर्च में जाती और एक ऐसी चर्च में जाती जहां परमेश्वर का आत्मा का सामर्थ का प्रचार हो रहा था और पास्टर कह रहा था कि शैतान अपने आप नहीं जाता, आपको आत्मिक बनना पड़ता है, परमेश्वर अपने आप काम नहीं करता, आपको आत्मिक रीति से उस हल को ढूंढना है जहां डॉक्टर और दवाइयां काम नहीं करती। और Fire Prayer जब हुई, उसने Fire Prayer सीखी और घर जाके रोज Fire Prayer करने लगी। उसकी एक रिश्तेदार उसे आके बोली कि बस कर प्रार्थना, क्या तू मुझे मारना चाहती? कहती मैं तुझे नहीं मारना चाहती हूं, मैं तो शैतान को डांटती हूं। और वो रिश्तेदार वो था जो उसके बच्चों के क्रिपल होने के लिए उस पर हमेशा जादू टोना करता था, ताकि वो लेडी अपने पति से या उसकी लाइफ में कोई ऐसी दिक्कत आए ताकि वो अलग हो जाए। और जब Fire Prayer शुरू हुई, उस बंदे ने तौबा की, उस लेडी ने तौबा की जो उसके बच्चों के टूने के पीछे थी, और उसने तौबा करी, मर गई। सुबह जब वो उठी औरत, उसके चारों बच्चे एकदम से चल रहे थे। एक, एक दिन में चार बच्चे हील हुए एक घर में, एक दिन में, एक रात में, जब आत्मिक रीति के साथ उसने फॉलो करना शुरू किया। हालेलुया। उस औरत ने डॉक्टर देख लिए, दवाइयां देख ली, फिजियोथेरेपी, ये थेरेपी, सब कुछ करके देख लिया। फिर एंड में Fire Prayer ही काम आई उसके। क्या हुआ Fire Prayer करने के बाद? शैतान के बंधन टूटे, आत्मिक रीति से हल हुआ और शारीरिक रीति से नजर आना शुरू हुआ। आमीन।